अब इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं एक न्यू चैप्टर। चैप्टर का नाम है an island of trees, जो कि क्लास एट्थ के इंग्लिश का चैप्टर है और ये लिखा है ruskin bond ने। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट पैराग्राफ से स्टार्ट करता हूँ। फर्स्ट पैराग्राफ में कहा है, Koki and her grandmother was sitting on a string cot in the shade of an old jackfruit tree and the grandmother was talking about her father and his great love for trees and flowers. तो यहाँ पे कोकी और उसकी ग्रैंड मदर एक स्ट्रिंग कोट यानी एक चारपाई पे बैठी हुई है, जो कि एक कटहल के पेड़ के नीचे है, ठीक है। और ग्रैंड मदर क्या कर रही हैं, ग्रैंड मदर अपने फादर्स के बारे में बता रही हैं और कैसे उनके फादर पेड़, पेड़ पौधों से, फ्लावर से प्यार करते थे, पसंद करते थे इनको, तो उनके बारे में यहाँ पे बताती है वो अपनी पोती कोकी को। तो यहाँ पे ग्रैंड मदर क्या कहती है, grandmother said I was never able to get over the feeling that plant and tree love my father with as much tender as he loved them. तो यहाँ पर कहती है कि मैं इस फीलिंग को से उभर नहीं पाती, मैं नहीं कैसे बता पा बताऊँ आपको कि कैसे मेरे फादर जो है ट्रीज़ को इतना प्यार करते थे और ट्रीज़ भी मेरे फादर को उतना ही प्यार करते थे जितना मेरे फादर ट्रीज़ को। I was sitting beside him on a veranda steps. अब वो बताती हैं एक कहानी के बारे में, मतलब जो पहले बीता हुआ था उस बारे में बताती हैं। तो वो कहती हैं I was sitting beside him on the veranda steps one morning. अब वो बताती है कि वरंदा स्टेप मतलब वहाँ पे सीढ़ियों पर वो बैठी हुई थी सुबह के time. When I notice the tendrils. अब टेंड्रिल्स क्या है, जो ये बेल होती है ना, बेलों में टेंड्रिल्स लिखे निकली हुई होती हैं, लंबी लंबी जो बेल होती हैं उनमें होती हैं ये टेंड्रिल्स। तो ये कहती हैं कि when I notice the tendrils of a creepy vine that was trailing near my feet. अब यह बताती हैं कि एक क्रीपी वाइन यानी एक बेल की जो टेंड्रिल है, ज़्यादातर जो टेंड्रिल्स होती हैं ये बेलों में मिलती है, ठीक है। तो ये बेल जो है उनकी उसके उनके पैरों तक आ गई थी। As we sat there is a soft winter sunshine, I saw the tendril moving very slowly away from me and towards my father. तो वो क्या कहती है कि <clears throat> ये विंटर की सनशाइन का मतलब ठंड में दोपहर का समय था, तो जो टेंड्रिल्स थी वो स्लोली स्लोली उनकी तरफ बढ़ती जा रही थी और वो टू कहाँ तक बढ़ गई, उनके फादर्स तक बढ़ तक पहुँच पहुँच गई। फिर कहती हैं ट्वेंटी मिनट्स लेटर, बीस मिनट बाद, it has crossed the veranda steps and was touching my father's feet. उन्होंने वरंदा स्टेप्स जो थी, वो जो सीढ़ियाँ थी उनको भी क्रॉस कर दिया और वो जाकर मेरे फादर के फीट तक टच हो गई। तो हम ये नेक्स्ट पैराग्राफ में कहती हैं there is a probably a scientific explanation for the plants behaviour sometime to do with light and warm, but I like to think that it move simply because it was fond of my father. अब ये कहती हैं शायद इसमें कोई साइंटिफिक एक्सप्लेशन एक्सप्लेनेशन होगा, क्योंकि क्या करती हैं कुछ पेड़ जो धूप और लाइटनिंग की गर्मी की वजह से बढ़ती जाती है उधर की तरफ को, पर मुझे ऐसा नहीं लगता, मुझे लगता है कि प्लांट्स जो है मेरे फादर को बहुत पसंद करते थे इसलिए वो उनकी तरफ बढ़ते जाते हैं। On feet like drawing close to him, ऐसा लगता है जैसे वो मेरे पिता की तरफ खींचे जा रहे हैं।
Sometime when I sat alone beneath a tree, यहाँ पे कहती हैं वो नेक्स्ट पैराग्राफ में, sometime when I sat alone beneath a tree I full feel a little lonely or lost, but as soon as my father join me the garden become a happy place and the tree itself more friendly. अब यहाँ पे कहती है जब भी मैं अपने पार्क में या फिर कहीं पर भी ट्री के नीचे बैठी हुई होती हूँ अकेली तो मुझे बहुत ही अकेलापन लगता है, पर जब मेरे फादर मुझे ज्वाइन करते हैं तो ऐसा लगता है जैसे गार्डन बहुत ज़्यादा हैप्पी है, मतलब गार्डन के जब पेड़ पौधे हैं, ट्रीज हैं, ये जब बहुत ज़्यादा खुश हो गए हैं, ये बिल्कुल फ्रेंडली लगते हैं मुझे, तो मेरा अकेलापन दूर हो जाता है। अब कहती हैं वो योर ग्रेट ग्रैंडफादर, आपके जो आ, मतलब उनके अपने फादर के बारे में कह रही हैं, your great grandfather had serve many years in the Indian forest service. अब वो बता दी हैं उनके जो फादर थे वो पहले इंडियन फॉरेस्ट सर्विस में काम कर चुके थे। So it was natural that he should know understand and like tree. तो ये नेचुरली है कि वो ट्रीज़ के बारे में अच्छे से जानते हैं। On his retirement he built his bungalow on the outskirt. अब आउटस्कर्ट क्या होता है? आउटस्कर्ट ऑफ टाउन मतलब टाउन के बाहर वाली जगह। तो इन्होंने टाउन के बाहर क्या बना लिया है, एक बंगलो बना लिया था रिटायरमेंट के बाद। और वहाँ पे क्या बोलते थे, प्लांटिंग करते थे ट्रीज़ की उसके आसपास। लाइक अब कौन से प्लांट्स हैं, जैसे लाइम्स, मैंगोस, ऑरेंज और गुआवास। और इन्होंने और भी पौधे बताए हैं जैसे जेकरंडा और लेबुनम एंड पर्सिया। तो ये कौन से प्लांट्स हैं? ये भी कुछ प्लांट्स हैं जिसमें ये पिंक कलर का होता है, यहाँ पे ये येलो होता है थोड़ा सा, ये रेड, तो इनमें फ्लावर्स आती हैं। ये भी एक प्लांट्स के कुछ पार्ट वो हैं टाइप्स। फिर वो कहती हैं in our valley given the chance plant are trees grow tall and strong. हमारी जो वैली है जहाँ पर हम रहते हैं, अगर प्लांट्स अच्छे को अच्छे से चांस मिले तो वो बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं और बहुत अच्छे बहुत ही स्ट्रॉन्ग भी रहती है। ऑफ कोर्स अब यहाँ पर नेक्स्ट पैराग्राफ में आ चुके हैं, अब नेक्स्ट पैराग्राफ में करते हैं। Of course there was other trees where before the house was built. वो कहती हैं कि जब हमारा यहाँ पे घर बना उससे पहले यहाँ पे बहुत ट्रीज होते थे, including an old peepal tree. अब वो पीपल ट्री के बारे में बताती है, यहाँ पे पीपल ट्री भी यहाँ पे था जो कि which has force and its way through the wall of an old abandoned temple. अब वो क्या कहती हैं कि वो इतना ज़्यादा बढ़ गया था कि वो जो टेंपल था, मतलब खंडर टेंपल था वहाँ पे मंदिर जो बहुत पुराना था, उसकी दीवार तक लग चुका था और वो उसकी ब्रिक्स को ब्रिक्स को नीचे डाल रहा था, ब्रिक्स को गिर रहा था, उसकी ग्रोथ होती जा रही थी बहुत ज़्यादा। फिर यहाँ पे वो कहती हैं peepal tree are great show off, मतलब यहाँ पे अट्रैक्शन के बारे में बता रहे हैं कि पीपल का जो ट्री होता है वो बहुत ही अट्रैक्टिव होता है। और even though when is there is no breeze, मतलब अगर हवा भी नहीं चल रही हो तो भी वो इतना अच्छा लगता है, उसकी लीव्स इतनी स्पिन कर रही होती हैं, हिल रही होती हैं ऊपर की तरफ कि हर किसी को अट्रैक्ट कर लेता है, वो अपनी तरफ अटेंशन मतलब अट्रैक्ट कर लेता है लोगों को, और लोग जो है उसकी सीट्स में आ जाते हैं, उसकी छाँव में आ जाते हैं। अब यहाँ पे पूछती है नेक्स्ट, यहाँ पे लोकी कोकी कहती है what happen to the temple, temple का क्या हुआ, ये आ, कोकी अपनी ग्रैंड मदर से पूछती है। तो यहाँ पे ग्रैंड मदर अब क्या कहती है, When my mother wanted the people to cut the cut down tree, मेरी मदर चाहती थी कि पीपल का जो ट्री है वो वो काट दिया जाए, बट मेरे फादर जो है वो चाहते थे कि हम ट्री को भी बचाएँ और टेंपल को भी बचाएँ। So he rebuilt the temple, तो उन्होंने क्या किया, टेंपल को दोबारा से बुल्ट करा अराउंड दी ट्री, ट्री के पास में जिस दीवार को तोड़ रहा था उस दीवार को तोड़कर उन्होंने दोबारा से उसको ट्री को टेंपल के अंदर ही ले लिया। तो यहाँ पे अब क्या है, there is other side of the wall, जो कि वॉल की दूसरी तरफ था, मतलब टेंपल के अंदर ही आ चुका था। द अब क्या होता है, the tree protect the temple. अब यहाँ पे ट्री जो है वो टेंपल को प्रोटेक्ट करता है और टेंपल प्रोटेक्ट करता है ट्री को, दोनों एक दूसरे को अब प्रोटेक्ट करते हैं। उन्होंने इस तरीके से उनको परफॉर्म कर दिया था। अब यहाँ पे कहते हैं, हाँ यहाँ पे कहते हैं people from this part feels there a friendly tree. अब यहाँ पे वो बताते हैं, सॉरी पहले पहले पढ़ लेते हैं इसे। People from this part feel there a friendly tree spirit dwelling there and they bring flower offering of flower and leaves them at the base of the tree. अब वो यहाँ पे कहते हैं कि यहाँ पे अब पीपल क्या सोचने लगे कि पीपल सोचने लगे कि ये जो ट्री है यहाँ पे मंदिर की तरह, इसमें कोई जो है आ, किसी का आवास है, किसी देवी देवता का आवास है। तो यहाँ पे वो क्या करने लगे, फ्लावर्स को चढ़ाने लगे, फ्लावर्स ऑफर करने लगे, लीव्स को चढ़ाने लगे ट्री के नीचे। अब यहाँ पे कहते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में, नेक्स्ट पैराग्राफ में कहा है do you know that I use to climb tree when I was girl. जब वो वो बताती है जब मैं छोटी थी, एक छोटी बच्ची थी, जब मैं पेड़ों पे अच्छे आसानी से अच्छे से चढ़ जाया करती थी और जैक फ्रूट जो है वो मेरा फेवरेट ट्री था। It is quite easy to climb, और उस पर बहुत आसानी से हम चढ़ पाते हैं जैक फ्रूट ट्री पर। You climb it too don't you, क्या तुम्हें पता है तुम भी उस पर बड़ी आसानी से चढ़ सकती हो। फिर यहाँ पे अब नेक्स्ट पैराग्राफ में कहते हैं another good tree was the banyan behind the house. अब वो दूसरे पेड़ के बारे में बताती हैं जो कि बनियन ट्री है, वो उनके घर के पीछे की तरफ। It's spreading branches which hung to the ground, उसकी जो ब्रांचेस है वो ज़मीन के नीचे तक टिक रही है और फिर वहाँ से दोबारा से क्या हो रही हैं, वहाँ से दोबारा से जड़ें वापस निकल रही हैं। और वहाँ पे ट्विस्टेड पैसेज वे, यहाँ पे मतलब कि वो जड़ों से जो है डालियों से ट्विस्टेड मतलब घुमादार जो है डालियाँ बन गई हैं उनकी नीचे ज़मीन तक। अब यहाँ पे नेक्स्ट पैराग्राफ में आ चुके हैं, तो नेक्स्ट पैराग्राफ में कहते हैं ये the tree was older than the house. जो हमारा ट्री है, जो हमारा पेड़ है, वो जो है हमारे घर से भी बहुत ज़्यादा पुराना है। यहाँ तक कि तुम्हारे ग्रैंड मतलब कि मेरे ग्रैंड फादर जो हमारे ग्रैंड पेरेंट्स थे ना, उनसे भी पुराना है, इतना पुराना था वो peepal tree. I could hit hide in its branches behind a screen of thick green leaves. मैं उसकी ब्रांचेस में और जो उसकी बड़ी बड़ी लीव्स पत्तियाँ थी उनके पीछे भी छिप जाया करती थी और वहाँ से जो है पूरे वर्ल्ड को देखती थी। यहाँ पे कहती है yes the banyan tree was, next paragraph में आ चुके हैं हम, तो यहाँ पे नेक्स्ट पैराग्राफ में कहते हैं yes the banyan tree was a world in itself. Banyan tree जो है जिसके बारे में अब ये बात कर रही थी, जो इनका फेवरेट ट्री था, आ, कोकी की ग्रैंड मदर का। तो यहाँ पे बनियन ट्री के बारे में बताती हैं कि बनियन ट्री जो है अपने आप में एक वर्ल्ड है, क्योंकि यहाँ पे इसी पेड़ पर बहुत से एनिमल्स रहती हैं, स्मॉल एनिमल्स और बहुत सारे इंसेक्ट रहते हैं। While the leaves were still pink and tender, जबकि यहाँ पे जब लीव्स इसकी पिंक और टेंडर होती हैं तो यहाँ पे बहुत सी बटरफ्लाई आती हैं और वो अपनी एग्स को यहाँ पे छोड़ कर चली जाती हैं यहाँ पे देखभाल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत से इंसेक्ट भी होते हैं, बहुत से स्मॉल एनिमल्स भी होते हैं। अब कहती हैं एक और इन्होंने इसके बारे में, इसी पौधे के पेड़ के बारे में बताया है द हनी। अब यहाँ पे कहते हैं the honey on the leaves. आपने देखा होगा कि कुछ पेड़ों पे थोड़ा थोड़ा सा चुप हनी हनी सा चिपका हुआ होता है, स्वीट मतलब स्वीट सा होता है, स्टिकी चिपचिपा होता है वो, ठीक है। तो वो पेड़ों पे उस पर भी था, क्या कहते हैं बनियन ट्री पर। तो वो क्या करता है, छोटी छोटी जो गिलहरियाँ होती हैं, जो गिलहरियाँ हैं लिटिल स्क्वेरल्स जो होती हैं, उनको अट्रैक्ट करता है वो जो हनी होता है, ठीक है। अब इन्होंने कहा है कि इसी पेड़ पर मैंने बहुत दिनों तक रहा है और यहाँ पे मैंने बहुत से जानवरों के साथ समय भी बिताया है और ये जो है यहाँ पे मेरे सामने ही ये बहुत से जानवर बड़े भी हुए हैं इसी पेड़ पर, और ये मेरे से मेरे से जो है खाना लेना भी बहुत पसंद करते थे, मतलब मेरे हाथ से भी खाना खाते थे ये जानवर। तो इस बारे में बताया इन्होंने। अब आगे हम नेक्स्ट पेज पर, हम्म, हाँ, तो यहाँ पे अब नेक्स्ट पेज में कहते हैं ये at night the tree was visited by hawk और कुकू। रात के समय पे यहाँ पे हॉक और कुकू, हॉक यहाँ पे बाज और कुकू भी एक बर्ड है, तो ये आती है यहाँ पर। Its shrill nagging crying kept us us awake as hot summery night. तो कहती हैं कि ये हमें पूरी गर्मियों में जो है, गर्मियों के मौसम में पूरी रात जगाए रखती हैं। कैसे? क्योंकि वो शोर, वो जो है आवाज़ें निकालती हैं। We call the bird पपीहा। हम क्या कहते हैं इनको? पपीहा कहते हैं, वो इनको पपीहा कहते हैं, जिसका मतलब है रेन इज़ कमिंग, मतलब बारिश पड़ने वाली है, बारिश आने वाली है, इसलिए उनको पपीहा कहते थे। पर इनके फादर ने क्या बताया उन्हें? इनके फादर ने बताया कि रुको एक मिनट, हाँ, इनके फादर ने बताया कि एक इंग्लिश मैन के द्वारा, एक अंग्रेज के द्वारा, मतलब कि वो बताते हैं कि English man living in India, एक इंग्लिश मैन रहते थे इंडिया में, उनका वो और वो इस बात को कहती हैं, इनका मतलब है कि ये चिल्ला रही हैं, मतलब ये बात कर रही हैं, बोल रही हैं, ओ डियर ओ डियर, ठीक है, ओ डियर ओ डियर कहती हैं, how very hot is getting, we feel it we feel it we feel it. तो वही बताती हैं, ये सेंटेंस को वो बोल रही होती है, इस कविता को गा रही होती है कि oh dear oh dear how very hot is getting, कितनी गर्मी हो चुकी है, we feel it we feel it, हम इसको फील कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में, तो यहाँ पे कहते हैं well the banyan has long go since gone. अब यहाँ पे बताते हैं कि उनका जो बनियन ट्री था जिसको वो पसंद करती थी, अब वो चला जा चुका है। और वो कैसे गया गया था, तो वो बताती हैं यहाँ पर एक तूफान आया था जिसने उसकी जड़ें भी निकाल दी थी और वो वहाँ पर ख़त्म हो गया था, मतलब वो बनियन ट्री वहाँ से ख़त्म हो गया। अब वो उसके फादर क्या कहते हैं, बताते हैं कि उसके फादर ने जो है दोबारा से एक और बनियन ट्री वहाँ पर लगाया, ठीक है, अनदर प्लांट लगाया वहाँ पे। पर क्या हुआ कि आप आप तो जानती हैं कि जो पेड़ होते हैं उन्हें बहुत ज़्यादा समय लगता है ग्रो होने के लिए, तो बनियन ट्री को भी क्या होगा, बहुत ज़्यादा समय लगेगा ग्रो करने के लिए। अब कहते हैं वो नेक्स्ट पैराग्राफ में, Your great grandfather was not content with planting trees in the garden और the near the house. जो हमारे तुम्हारे ग्रेट ग्रैंडफादर थे वो जो है सिर्फ घर के आसपास पेड़ पौधों से लगाने से संतुष्ट नहीं होते थे। वो क्या करते थे, मानसून के सीज़न में वो इधर उधर जाया करते थे और जो स्क्रब लैंड स्क्रब लैंड होती हैं जो कि जहाँ पर पेड़ पौधे बहुत ही कम होते हैं, ठीक है, यानी एक दो पेड़ हो गए जैसे बंजर ज़मीन पर, ठीक है, तो या फिर बहुत कम पेड़ होते हैं ना ऐसी जगह को कहते हैं स्क्रब लैंड, तो वहाँ पर जाया करते थे। और या फिर रिवर बेड यानी ये कि नदी के किनारे चले गए तो वहाँ पे क्या करते थे, वो कटिंग और सैपलिंग की मदद से वहाँ पे न्यू प्लांट्स को बो दिया करते थे। वहाँ पे बहुत सारे प्लांट्स लगाते थे और वो सोचते थे कि उनका उनकी आशा थी कि वो एक फॉरेस्ट क्रिएट कर दें इन्हें पौधों को लगा के, धीरे धीरे यहाँ पे एक जंगल बन जाए। बट क्या होता था, वहाँ के जो भेड़ बकरियाँ या फिर कैटल्स होती थी, जो छोटे छोटे जानवर होते थे घास चरने वाले, वो क्या करते थे, उनको खा लिया करते थे, तो वो ठीक से उग नहीं पाते थे। तो यहाँ पे जो यहाँ पे वो पूछती है, हाँ यहाँ पे पूछती है, No ever goes there I said, who will you see your forest. अब वो कहती है ऐसी जगह पे तो कोई भी नहीं जाता जहाँ पेड़ पौधे भी ना हो, एक दो पेड़ पौधे होते हैं, मतलब कम पेड़ पौधे होते हैं, ऐसी जगह पे कोई भी नहीं जाता, तो तुम्हारा फॉरेस्ट को देखने कौन जाएगा कि आप फॉरेस्ट वहाँ पे बना रहे हो, तो ऐसी जगह पे कौन जाएगा। तो वो यहाँ पे उसके फादर क्या कहते हैं, I am not planting it for the people see and said my father. मेरे फादर ने कहा कि हम ये प्लांट्स जो है वो लोगों के लिए नहीं बो रहे हैं कि वो लोग हम हमारे प्लांट्स को देखने आए, हम इन्हें बो रहे हैं किसके लिए, अर्थ के लिए, लाइक बर्ड्स के लिए बो रहे हैं, एनिमल्स के लिए बोल रहे प्लांट कर रहे हैं इन्हें, जिससे कि वो एनिमल्स और बर्ड्स इस पर रह सके और उन्हें फूड मिल सके, उन्हें शेल्टर मिल सके, रहने के लिए जगह मिल सके, तो इसलिए हम उन प्लांट्स को वहाँ पे लगा रहे हैं। अब फिर यहाँ पे कहती है Father told me why mankind are not only wild creature need tree. और मेरे फादर ने मुझे बताया कि कैसे सिर्फ हम इंसान लोगों को ही नहीं बल्कि जो वाइल्ड क्रिएचर्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, उनको ट्रीज़ की बहुत ज़रूरत होती है। ठीक है, यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, अगर पेड़ पौधों को लगाए तो हम डेजर्ट को कम कर सकते हैं, रेगिस्तान इलाकों को, रेन को अट्रैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे और क्या बताया है इन्होंने, हम क्या कर सकते हैं, जो नदियों से जो पानी आता है उनसे बच सकते हैं, जो लहरें आती हैं उनसे बच सकते हैं। बट एवरी पीपल क्या कर रहे हैं, सभी लोग क्या कर रहे हैं, ट्रीज़ को काटे जा रहे हैं और न्यू प्लांट नहीं लगा रहे हैं। अगर ये ऐसे ही होता रहा तो एक दिन ऐसा आएगा कि there will be no forest, कोई भी जो है फॉरेस्ट नहीं बचेगा, पूरा जो वर्ल्ड है वो क्या हो जाएगा, एक डेजर्ट में चेंज हो जाएगा अगर पेड़ पौधे हमने नहीं लगाए। ठीक है, तो यहाँ तक ये पैराग्राफ खत्म हुआ। तो अब नेक्स्ट पैराग्राफ में कहते हैं the thought of world without tree become a sort of nightmare for me. अब यहाँ पे वो कहती हैं, ग्रैंड मदर जो थी वो कहती हैं कि बिना जंग ट्रीज़ के, बिना ट्रीज़ के वर्ल्ड बिल्कुल मेरे एक डरावने सपने की तरह है। It's one reason why I shall never want to live on a treeless moon. इसी वजह से मैं ऐसे प्लानट पर रह सकते यानी मून पर जहाँ पर कोई ट्री ना हो, ऐसी जगह पर तो मैं रहना भी नहीं चाहती। I help my father in the planting trees with even great enthusiasm. मैं पूरे मन से अपने फादर के साथ जो है प्लांट्स को लगाने में लगाती हूँ। ठीक है, बहुत ही खुश रहती है वो प्लांट्स को लगाने में। अब यहाँ पे कहती हैं वो नेक्स्ट पैराग्राफ में, on the day the tree will move again he said. ठीक है, ये कहते हैं उसके फादर ने कहा है एक दिन जो है ये प्लांट जो जो है मूव करेंगे, एक जगह से दूसरी जगह जाएँगे। They have been standing still for thousands of year but one day they will move again. उनके फादर ने कहा कि ये पेड़ पौधे जो हैं बहुत सालों से, करीबन हज़ारों सालों से एक जगह पर पे ही खड़े हुए हैं, पर एक दिन ऐसा आएगा जब ये एक जगह से दूसरी जगह मूव कर पाएँगे, हमारी तरह चल पाएँगे। अब ये वहाँ पे एक और यहाँ पे इन्होंने स्टोरी बताई है, there was time when trees could walk about like people. एक समय था, अब यहाँ पे एक प्रिसेप्शन लगा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे अपनी मतलब कहानी बना दिया उन्होंने। There was a time when trees could walk about like people. एक समय था जब पीपल्स जो जो ट्रीज थे वो भी हम लोगों की तरह चल पाते थे। फिर यहाँ पे वो क्या बताते हैं, then along came a terrible demon. एक राक्षस आया एंड कास्ट अ स्पेल, यानी एक मंत्र बोला और इन सभी प्लांट्स को जो है एक इनकी जड़ें जो है ज़मीन से चिपका दी एक ही जगह पर। But they are always trying to move. और ये पर प्लांट्स क्या करते हैं, हमेशा चलने की कोशिश करते हैं। तुम देख सकती हो कि किस तरीके से उनके आम जो है हम तक पहुँच जाते हैं, कैसे उनकी बेलें अब उनकी ब्रांचेस हम तक पहुँच जाती है, ये तुम देख सकते हो। तो मतलब वो मूव करने की कोशिश करती है। तो यहाँ पे इनके फादर ने एक ये मतलब इनको एक कहानी बताई थी इसी तरीके से, तो वो हम इन्होंने ग्रैंड मदर ने बताई है। अब यहाँ पे कहती हैं, On uh, one of our walk along the river bank, uh, a mile upstream from here, we found an island, a small rocky island is the middle of the river bed. अब ये कहती है कि हमारे uh, जो रिवर है उसके कुछ ही माइल मील्स दूर जो है ऊपर की तरफ एक आइलैंड है, जो कि एक पत्थरों का आइलैंड है, मतलब यहाँ पर ज़्यादातर पत्थर है और क्या है वो ज़्यादातर बंजर जगह है, वहाँ पे ज़्यादा कोई पेड़ पौधे नहीं है।
यहाँ पे वो कहती हैं you know what the river is bed like, तुम्हें पता है रिवर बेड की मतलब वो समुद्र किनारे जो आइलैंड है वो किस तरीके से है। वहाँ पे जो है समर के समय जो है ज़्यादातर सूखा रहता है, पर मानसून के समय वहाँ पे पानी भरा रहता है। और वहाँ पे एक टमारिन ट्री है, यानी इमली का एक पेड़ भी है जो कि बिल्कुल मिडल में वहाँ पे ग्रो कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में। तो नेक्स्ट पैराग्राफ में कहा है ना, जो आइलैंड के बीच में है, और मेरे फादर ने कहा है इफ़ अ टैमरिंड, मतलब एक इमली का पेड़ अगर वहाँ पे ग्रो कर सकता है तो कोई और पेड़ क्यों नहीं ग्रो कर सकती, और पेड़ भी ग्रो कर सकते हैं। तो ये बात कही। तो यहाँ पे अब नेक्स्ट पैराग्राफ में इन्होंने कहा है as soon as the monsoon arrived, ठीक है, जैसे मानसून अराइव होता है, जैसे मानसून आता है, हम क्या करते हैं, हम रिवर को क्रॉस करके वहाँ पे जाके बहुत से पेड़ पौधे लगाते हैं, जैसे मैंगोज़ के, लेबनम के, हिबिकस के, कोरल ट्रीज़ के, इन सभी की सैपलिंग सैपलिंग या कटिंग की मदद से वहाँ पे बहुत सारे पेड़ पौधों को प्लांट करके आते हैं, ठीक है। और we made one more visit in island before the क्या कहते हैं, one island before the monsoon finally set. वो कहती हैं कि हम क्या करते हैं, लास्ट में जब मानसून ख़त्म होता है तो हम दोबारा से वहाँ पे विज़िट करते हैं, वहाँ दोबारा से आते हैं वहाँ देखने, और हम क्या देखते हैं, मोस्ट ऑफ प्लांट, मतलब ज़्यादातर पौधे जो हैं हेल्थी हैं, बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। फिर यहाँ पर वो, वो बोलती है the monsoon season is the best time for rambling around. Monsoon season जो है बहुत ही अच्छा समय है घूमने के लिए, आपको हर मोड़ पर कुछ ना कुछ नया देखने को मिलेगा। Out of the earth and the rock leafless broth the magic touch of the summer rain bring forth the new life and wonder. अब वो कहती हैं जैसे ही मानसून का सीज़न आता है तो वहाँ पर रेनिंग होती है, वर्षा होती है, ठीक है, समर रेन का जैसे जिसे उससे क्या होती है, पेड़ पौधों को एक नई लाइफ मिलती है, उनमें, ठीक है, उन्हें एनर्जी आती है और नए नए पेड़ देखने को मिलते हैं हमें। वेंडर वर्जर बोला इन्होंने, जैसे वर्जर क्या होते हैं, कुछ न्यू प्लांट्स जो है कहीं पर भी ग्रो हो जाते हैं। You almost see the broad leaf vine growing, आप देख सकते हो बहुत सी बड़े बड़े जिनकी लीव्स होती है ऐसे पौधे भी ग्रो कर जाते हैं कहीं पर भी। Plants spring up in the most unlikely of places, बहुत से प्लांट्स ऐसी जगह पर ग्रो कर, करते हैं कि जहाँ पर हम कि हमें लगता भी नहीं कि ऐसी जगह पर ग्रो कर सकते हैं, तो ऐसी जगह बहुत से प्लांट्स ग्रो हो जाते हैं। अब यहाँ पे बताते हैं peepal took root on the roof. Peepal tree के बारे में इन्होंने बताया कि पीपल ट्री क्या कर जो है हमारी छतों तक पहुँच गई उसकी रूट्स जो हैं, और मैंगो की जो, जो मैंगो की जो स्प्राउट्स हैं वो हमारी विंडो सील्स तक पहुँच गई। My father and I don't want to remove them, मेरे फादर और मैं उनको वहाँ से हटाना ही नहीं चाहते। But they had to go, but उन्हें वहाँ से हटना होगा, क्योंकि अगर हमें नहीं हटाएँगे तो हम अपने घर को नहीं बचा पाएँगे। हमें जो है अपने घर को भी बचाना है गिरने से, इसलिए हमें उन्हें हटाना चाहिए।
अपनी छतों से और अपनी खिड़कियों से जहाँ पे भी वो गिरते हैं। तो यहाँ पे वो कहते हैं if you want to live in a tree, यहाँ पे उनकी मदर कह रही हैं अगर तुम इस घर में रहना चाहते हो, if you want to live in a tree मतलब अगर तुम पेड़ों के साथ रहना चाहते हो तो ये कोई बात नहीं, ये बिल्कुल सही है, आप रह सकते हो। पर but I having a roof over I head, पर मैं चाहती हूँ हमारे घर के ऊपर एक छत रहे। और I am no not going to have it bowed down by the hanging of forest, और मैं नहीं चाहती कि ये किसी जंगल के रहते जो है हमारा घर जो है गिर जाए, ठीक है। Already I can see roots breaking through the ceiling. अब वो बताती हैं उनकी दादी कि आ, मैंने भी देखा है कि हमारे घरों में जो सीलिंग्स होती है, मतलब हमारे घरों में जो दीवारों में दरारें होती हैं, वहाँ से बहुत से पेड़ों की पार्ट्स निकले हुए होते हैं, जड़ें निकल जाती है, ठीक है। तो हमारे घरों को तबाह एक तरीके से डिस्ट्रॉय भी कर रही होती हैं। आपने देखा होगा बहुत सी जो दीवारें होती हैं उनमें क्या होती है, सीलिंग्स आ जाती है, दरारें आ जाती है। तो ऐसी जगह पर ही जो है इनके प्लांट्स भी जो है अपनी जड़ों को फैला लेते हैं और इनकी छतों पर और सीलिंग्स में निकल जाते हैं। तो उन्हीं को हटाने के लिए इनकी मदर जो है कह रही है। तो यहाँ पे क्या हुआ फिर अब अब है यहाँ पे the visiting tree were carefully remove and transplanted in the garden. अब जो हमारे घर के अंदर जो प्लांट्स आ रहे थे, निकल रहे थे सीलिंग्स में से, हम उनको रिमूव करते हैं केयरफुली और जाके बाहर जो है उनको प्लांट कर देते हैं। Whenever we came indoor from our gardening, जब भी हम अपने गार्डन से अपने घर के अंदर आते हैं और खाना खाने के लिए बैठते हैं तो एक लेडी बर्ड आती है या फिर कैटरपिलर आते हैं और वो क्या करते हैं, हमारे सामने कोई निकल के हमारे किचन में पहुँच जाती हैं और हमारे मेरी मदर जब तब पहुँचती हैं जब मेरी मदर कुछ काम कर रही होती है किचन में। हम यहाँ पे नेक्स्ट पैराग्राफ में बताते हैं, नेक्स्ट पैराग्राफ में क्या हुआ। There was flower in the garden too, हमारे गार्डन में बहुत से फ्लावर भी हैं जो कि मेरी मदर को बहुत पसंद है, उनकी खुशबू मेरी मदर को पसंद है, जैसे rose, sweet peas, jasmine, queen of the night, ठीक है। ये सब फ्लावर्स के नाम बताए हैं जो कि मेरी मदर को बहुत ज़्यादा पसंद है। पर मेरे फादर को और मुझे तो सिर्फ क्या पसंद है, ट्रीज ही पसंद है। They are keep growing and changing and attracting bird and other visitor. ये ट्रीज क्या होती हैं, ग्रो करते रहते हैं और बहुत सी बर्ड्स को और बहुत से जीवों को अट्रैक्ट करती हैं अपनी तरफ। अब वो यहाँ पे आते हैं बनियन ट्री के बारे में। अब वो बताती हैं बनियन ट्री के बारे में। The banyan tree really come to a life during the monsoon. जो बनियन ट्री के जो लाइफ है वो अच्छी बिल्कुल मानसून में होती है। उसकी जो ब्रांचेस है वो जो है बहुत ज़्यादा थिक हो जाती है, यानी मोटी हो जाती हैं और स्कारलेट फिग आ जाते हैं, यानी रेडिश कलर का कुछ पार्ट हो जाता है उनका, ठीक है, रेडनेस आ जाती है उन पर और उनकी जो ब्रांचेस है वो मोटी हो जाती है, थिक हो जाती हैं। We could not eat the berries, हम बेरीज नहीं खाते उस प्लांट्स की, मतलब प्लांट्स की ज़्यादातर बेरीज नहीं खाते, हम उन्हें किसके लिए छोड़ देते हैं, मैनी बर्ड्स जो वहाँ पर रहते हैं, ठीक है, वहाँ पे गार्डन में। और यहाँ पे उनके एनिमल्स भी बताए हैं उन्होंने, देखो कौन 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 से एनिमल्स बताए हैं इन्होंने।
जैसे क्वारल, माइनास, चीयरफुल बुलबुल, ठीक है, बुलबुल के बारे में बताया है इन्होंने। और क्या बताया है, कॉपर मिथ और समटाइम अ नोसी बुलिंग क्रो, ठीक है, ये बहुत से एनिमल्स के बारे में बताया है। ये सब उन पेड़ पर रहते हैं और वो इन चीज़ों को, बेरीज को खाते हैं। और ये बताती हैं जैसे and the when the night fell the bird were resting the dark flying foxes flapping heavily about the tree and chewing the chew loudly as they scramble over the branches. अब यहाँ बताती है जैसे जैसे रात बढ़ती है तो यहाँ पे फ्लाइंग फॉक्सेस जैसे चमगादड़ होते हैं वो ज़्यादातर बहुत जल्दी जल्दी अपने आ, क्या कहते हैं पंखों को फड़फड़ाना स्टार्ट कर देते हैं और आवाज़ करने लगती है। ठीक है, जैसे जैसे पेड़ के ऊपर चढ़ते हैं उनकी आवाज़ें बढ़ती चली जाती है। तो इसी बारे में उन्होंने बताया है क्योंकि रात में ही ज़्यादातर बैट्स आते हैं ये। तो यहाँ पे अब कहते हैं द ट्री क्रिकेट्स. अब ये ट्री क्रिकेट्स क्या है? क्रिकेट्स ये एक इंसेक्ट्स होते हैं जो कि रात में आवाज़ करते हैं। ठीक है, ये छोटे छोटे इंसेक्ट्स होते हैं जो रात में आवाज़ करते हैं। तो यहाँ पे बताया है द ट्री के पास जो इसमें हमारे पेड़ हैं इनमें बहुत से क्रिकेट्स रहते हैं और वो एक बैंड बैंड क्रिएट कर दिया उन्होंने। मतलब बैंड क्या है, एक म्यूजिकल बैंड के बारे में उन्होंने बात की है। तो म्यूजिकल बैंड बताया है इन्होंने और वहाँ पे उनका आर्टिस्ट भी है। वो क्या करते हैं, पूरी रात जो है गाना गाते रहते हैं, पूरे पूरे दिन गाना गाते रहते हैं, मतलब आवाज़ें निकालते रहते हैं crickets. At the height of the monsoon the banyan tree like to be orchestra. जैसे जैसे मानसून जो है बढ़ता, मानसून सीजन बढ़ता जाता है वैसे वैसे बनियन ट्री पे जो है इनकी म्यूजिशियन जो एक्टिविटी है वो बढ़ती जाती है और बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे एक ऑर्केस्ट्रा हो। ऑर्केस्ट्रा क्या होता है, एक म्यूजिशियन म्यूजिकल टीम होती है जिसमें इंस्ट्रूमेंट्स के द्वारा म्यूजिक बजाया जाता है। तो यहाँ पे इन्होंने ऑर्केस्ट्रा से उन्हें कंपेयर किया है कि एक ऑर्केस्ट्रा है जो कि कॉन्स्टेंटली बढ़ता जाता है म्यूजिक उनका। और वो क्या कहती है, मैं क्या करती हूँ, मैं एक फ्लूट लेती हूँ, मतलब वो अपने आप को एक ऑर्केस्ट्रा का वो सोचती है, क्या कहते हैं लीडर, जो कि वहाँ पे ऑर्केस्ट्रा जो स्टिक को हिलाता है और मतलब म्यूज़िक को ऑर्डर देता है कि किस तरीके से बजाना। तो उसी तरीके से वो यहाँ पे क्या कहती है, मैं एक फ्लूट लेती हूँ मेरी हैंड में और सीलिंग पाइप पिपलिंग देती हूँ और जो क्रिकेट्स है और जो क्रिकेट्स हैं उनको आ, क्या कहते हैं और उनकी स्टिक की वजह से आ, क्या करना चाहती हूँ, आदेश देना चाहती हूँ कि किस तरीके से गाना है, मतलब ऑर्केस्ट्रा की तरह वो अपने आप को महसूस करना चाहती है। पर वो क्या कहती है, जब भी मैं आ, वो, क्या कहती हूँ उनके पाइपिंग की वजह से जब भी मैं प्ले करती हूँ, मैं मतलब इनको इस्तेमाल करती हूँ स्टिक्स को, तो इंसेक्ट एकदम से साइलेंट हो जाती हैं, बिल्कुल चुप हो जाती हैं। When I grew up, जब मैं बड़ी हुई, I was married and went to live with your grandfather. जब जैसे मैं बड़ी हुई, मेरी शादी हो गई, मेरा अब, अब तुम्हारे ग्रैंडफादर के साथ जो है बॉम्बे में जाके रहने लगी। We were there for many years, मैं हम वहाँ पे बहुत सालों तक रहे और मैं अपने फादर को, मेरे अपने पेरेंट्स से कभी कभार ही वंस या ट्वाइस, कभी या एक दो बार ही मिलने आया करती थी।
I had no brother, मेरे मेरा कोई भाई नहीं है, तो मैं जब मेरे पेरेंट्स मरे, मतलब मेरे पेरेंट्स की डेथ हुई, तो उन्होंने ये हाउस मुझे दे दिया। It will be yours one day, ये तुम्हारा जो है एक दिन ज़रूर तुम्हारा हो सकता है, ये हो जाएगा ये घर मेरे मरने के बाद। Would you rather live here in the poky little house in the tree, क्या तुम यहाँ पर रहना चाहोगी या फिर अपने उस छोटे से घर में पोकी लिटिल हाउस में जो जो कि टाउन में है। तो यहाँ पे वो कोकी कहती है हेयर, मैं यहाँ पर रहना चाहती हूँ, but only if you are here too, अगर आप भी यहीं पर हो ग्रैनी तभी मैं यहाँ पर रहना चाहूँगी आपके साथ। तो ग्रैनी कहती हैं the trees will be here, मैं नहीं रहूँगी पर ट्रीज तो यहाँ यहीं पर रहेंगे। And about what what about the island, Koki कहती है और आइलैंड का क्या होगा। The tree are planted with your father are still there, यहाँ पे वो कहती हैं कि आपके जो प्लांट फादर ने जो प्लांट्स बोए हैं वो अभी तक यहीं पर रहेंगे। तो यहाँ पे कहती हैं वो you can see them for yourself if you feel like a walk, तुम यहाँ पे इनको सभी को देख सकते हो जब भी तुम्हें घूमने का मन करे। But I will tell you what I found when I came to live here again after twenty or more. अब मैं वहाँ वो उसकी दादी कहती है, हम यहाँ पे दादी जो है कुछ सोच रही हैं और वो कह रही हैं कि अगर मुझे मौका मिले कि मैं बीस बीस साल बाद या उससे साल बाद दोबारा से मुझे यहीं पर जन्म मिले और मुझे दोबारा से यहीं पर रहने का मौका मिले तो मैं क्या करूँगी। I walk out of my old house, मैं अपने घर, पुराने घर से बाहर निकलूंगी और मैं उसी पाथ को अपनाऊंगी जिस जिस पाथ पर जिस पाथ पर मेरे फादर जो है वो चला करते थे। यहाँ पे फादर की बात कर रहे हैं, जिस जिस पर मेरे फादर और मैं जो है वॉक किया करते थे, ठीक है, उस पर मैं दोबारा से चलूँगी। और वहाँ पे अब वो कहती हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में, इट वाज फेब्रवरी, ये फेब्रवरी का महीना होगा। I remember and I as look the dry river bed, मैं देखूंगी नदी के किनारे, मेरी आंखें जो हैं इमीडिएटली मतलब मेरी जो आंखें हैं वो रिवर बेड के मतलब नदी के किनारे उन ब्लूसम्स, यहाँ पे फूलों की बात की है, फूलों के गुच्छे को देखकर जो वहाँ पे हमने बोए होंगे उनको देखकर मैं खुश हो जाऊँगी, मुझे अट्रैक्टिव करेंगे वो, ठीक है, मैं उनको कैच कर दे, मतलब उनको देखूंगी। I I in contrast to the dry river bed the island was a small green paradise. मैं इसे देखकर बहुत संतुष्ट हो जाऊंगी कि जो हमने आए, जो आइलैंड था रिवर रिवर के किनारे जो आइलैंड था वो एक सुंदर स्वर्ग में बदल चुका है, एक हरे भरे स्वर्ग स्वर्ग की तरह इन्होंने इसको कंपेयर किया है कि उसमें बदल चुका है। When I walk over to the tree, जब मैं उनकी ट्रीज़ के पास जाऊंगी आई मैं देखूंगी वहाँ पे बहुत सारे पैरट्स आ चुकी हैं, पैरट्स वहाँ पर रहने के लिए आ चुकी हैं। A man spotted deer scrambling away to the hide it thickets. हम यहाँ पे बताती हैं कि मैं देखूंगी कि एक हिरन जो है वहाँ पे जो सूखी हुई घासें होती हैं उनके पीछे छिप रहा है जाकर। And a wild pheasant challenge me, और यहाँ पे फीजेंट क्या होता है, फीजेंट एक बर्ड होती है, लॉन्ग टेल बर्ड होती है, ठीक है, जिसकी लंबी सी टेल होती है, वो बर्ड मुझे चैलेंज कर रही है कि और कह रही है कि who are you, who are you, कौन हो तुम, कौन हो तुम।
बट यहाँ पे नेक्स्ट पैराग्राफ में कहती हैं but the tree seems to know me but trees को देखकर ऐसा लगेगा कि जैसे वो मुझे जानते हैं कि और वो फुसफुरा रहे हैं, बात कर रहे हैं मेरे बारे में और मुझे अपने पास बुला रहे हैं। मैं अपने हाथों को खोलूँगी। अब यहाँ पे देखो मैं इसमें ये क्या कर रही है, यहाँ पे इमेजिनेशन कर रही थी दादी कि मैं अगर मुझे बीस साल के बाद अगर मौका मिले तो मैं क्या क्या करूँगी। तो उसी चीज़ों के बारे में बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना। तो यहाँ पे अब क्या कहते हैं I ran my hand over the bark and it was like touching the hand of a old friend. यहाँ पे मैं क्या करूँगी, अपने हाथों को खोलूँगी और पेड़ों के जो तनी है उनको जाकर टच करूँगी और ऐसा लगेगा जैसे मैं अपने पुराने दोस्त को टच कर रही हूँ, अपने पुराने दोस्त से मिल रही हूँ जाकर। And looking around I notice that small tree and wild plant and grasses had sprung under the protection of this we had planted there. और मैं देखूँगी जो जो हमने बोया था प्लांट्स ट्री जो हमने बोए थे वो सभी जो है खिलखिला उठे हैं, ठीक है, हमें देखकर। Their tree had multiples, जो हमने पेड़ बोए थे वो मल्टीपल्स हो गए, डबल हो गए हैं, ज़्यादा हो गए हैं। The forest was on the move. अब फॉरेस्ट क्या है, मूव कर सकते हैं। In in a small corner of the world my father dream was coming. एक अब वो बताती हैं कि मेरा, मैं देखूंगी कि मेरा जो फादर का ड्रीम था, मेरे फादर का जो सपना था ट्रीज़ के बारे में, फॉरेस्ट के बारे में, वो कंप्लीट हो चुका है और ट्रीज़ अब दोबारा वॉक करना स्टार्ट कर दिया, ट्रीज़ अब दोबारा चलना स्टार्ट कर दिया है ट्रीज़ ने। तो ये चैप्टर इतना ही था जो कि ruskin bond ने लिखा हुआ था। और अब इसमें जो एक्सरसाइज है उसकी वीडियो भी मैं नेक्स्ट वीडियो में अपलोड कर दूंगा, तो आपको जल्दी ही इसका वीडियो का आंसर्स का डिस्क्रिप्शन जो है इसी वीडियो में मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। और thank you for watching my video. अगर आपको ये पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.